राष्ट्रपति जो बाइडेन और प्रधानमंत्री मोदी ने M Q नौ बी reaper drone खरीदने की भारत की योजना का स्वागत किया है। इस ड्रोन का निर्माण अमेरिकी कंपनी जनरल एटॉमिक ने किया है। दुनिया का सबसे ताकतवर ड्रोन कहा जाने वाला M Q nine B Reaper Bharat में असेंबल किया जाएगा। ये समझौता भारत की राष्ट्रीय सुरक्षा और निगरानी क्षमताओं को मजबूत करेगा, जो हिंद महासागर और चीन के साथ सीमा पर निगरानी क्षमताओं में इजाफा करेगा। भारत अपने दो प्रमुख पाकिस्तान और चीन भारत के लिए जिस तरह की सोच रखते हैं, भारत के लिए अपने राष्ट्रीय हितों की रक्षा के लिए उनकी गतिविधियों की निगरानी जरूरी हो जाती है। एम क्यू नौ बी ड्रोन के आने से भारत को क्षेत्र में महत्वपूर्ण बढ़त हासिल होगी। M Q nine B Reaper, जिसे प्रीडेटर्स भी कहा जाता है, एक बार में 36 घंटे तक उड़ सकता है। जल्द ही अमेरिका से खरीदे जाने वाले 31 प्रीडेटर ड्रोन को भारत की तीनों सेनाएं संयुक्त रूप से संचालित करेगी। एएनआई ने सेना के एक अधिकारी के हवाले से बताया कि इन ड्रोन को ट्राई सर्विस कमांड ऑपरेट करेगी, जिसमें तीनों सेनाओं के अधिकारी और जवान शामिल होंगे। भारत अमेरिका के संयुक्त बयान में कहा गया है कि राष्ट्रपति बाइडेन और प्रधानमंत्री मोदी ने लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट एम के दो के लिए भारत में जी ई एफ चार सौ चौदह जेट इंजन के निर्माण के लिए जनरल इलेक्ट्रिक और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बीच समझौते पर हस्ताक्षर की भी सराहना की। जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स एरोस्पेस ने गुरुवार को घोषणा की कि उसने भारतीय वायुसेना के लिए लड़ाकू जेट इंजन बनाने के लिए एचएएल के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। अमेरिकी कंपनी ने समझौते को पीएम मोदी की अमेरिका की आधिकारिक यात्रा के बीच बड़ा मील का पत्थर बताया है। दोनों नेताओं ने भारत सरकार के सहयोग से भारत में एक नई सेमीकंडक्टर असेंबली और परीक्षण सुविधा के निर्माण के लिए 825 मिलियन अमेरिकी डॉलर तक निवेश करने की माइक्रोन टेक्नोलॉजी की घोषणा का स्वागत किया। बयान में कहा गया है कि 2.75 अरब अमेरिकी डॉलर का संयुक्त निवेश अगले पाँच वर्षों में 5,000 प्रत्यक्ष और 15,000 अप्रत्यक्ष नौकरियों के अवसर पैदा करेगा।